नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश शिवानी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि कुछ वीडियो से मैं आपको बता रहा हूं कि सूर्य का ऊपर विभिन्न ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है, यानी सूर्य के ऊपर विभिन्न ग्रहों की दृष्टि का फल क्या होता है। सूर्य को अगर चंद्रमा देख रहा है, सूर्य को अगर मंगल देख रहा है, सूर्य को अगर बुध देख रहा है तो क्या फल होता है। और उसके साथ साथ सबसे जरूरी बात तो ये है कि सूर्य आपकी कुंडली में किसी न किसी राशि में तो बैठा होगा, जिस ग्रह की राशि में बैठा है और ऐसे में उस पर दृष्टि पड़े तो क्या फल होता है। तो आप अपनी कुंडली खोल लीजिए और कुंडली खोल के देखिए कि सूर्य आपका किस राशि में बैठा है। सूर्य मिथुन राशि का, वृषभ राशि का, ये सब मैं आपको बता चुका हूं। मान लेते हैं कि सूर्य आपका कर्क राशि में बैठा हुआ है, तो कर्क राशि में बैठे हुए सूर्य के फल क्या होते हैं, पहले तो हम वो देख लेते हैं कि कर्क राशि में बैठा हुआ अगर सूर्य है तो उसके फल क्या होते हैं। तो उसके फलों के लिए बताया गया है, सारावली में बहुत अच्छा समझाया गया है इन फलों के लिए, जो कि बिल्कुल ऑथेंटिक आते हैं और सरल रूप से उन्होंने समझाया है इसको। उसमें कहा है, कर्मसु चपलय ख्यातो गुणे नृपणाम स्वे पक्ष विद्वेषी स्त्री दुर्भग स्वरूप है कफ पित्तार्थ श्रमाभिसंतप्त मध्य प्रिय सुधर्मो मणिवर वाक्य देश दिग्वेता सूर्य कुलीर संस्थे बहुस्थिति पितृगण द्वेष्टा। ये कहते हैं कर्मसु, ऐसा व्यक्ति बड़ा कर्मवान होता है, चपल होता है, ख्याति प्राप्त होता है, ख्याति प्राप्त होता है, राजा के गुण वाला होता है, जैसा राजा के गुण होते हैं इस तरह गुण वाला होता है। स्त्री दुर्भग स्वरूप, सुंदर बहुत होता है लेकिन स्त्रियों के लिए दुर्लभ होता है। कफ पित्तार्थ, कफ पित्त की उसको प्रॉब्लम रहती है, श्रम से भरपूर रहता है। मध्य प्रिय, मध्य प्रिय होता है, सुधर्मी होता है और कुलीन होता है, स्वाभिमानी होता है, देश काल परिस्थिति के अनुसार बोलने वाला होता है। अगर सूर्य कर्क राशि में हो तो ऐसा व्यक्ति विभिन्न दिशाओं में सोचने वाला, माता पिता के समान लोगों को समझने वाला होता है और लोगों से द्वेष रखने वाला भी होता है। ये थोड़ी सी प्रॉब्लम उसमें होती है। तो सूर्य चंद्रमा में हो तो बहुत अच्छा होता है, सुंदर होता है, कफ पित्त से पीड़ित होता है, अधिक परिश्रमी होता है, कार्य में चपल होता है, प्रसिद्ध गुणों वाला होता है। ये सब चीजें होती है अगर सूर्य कर्क राशि में हो। और सूर्य कर्क राशि में बैठा हो और उसको चंद्रमा देखता हो तब क्या होगा?
अब हम ये देख रहे हैं कि कर्क राशि में बैठा हुआ है सूर्य और चंद्रमा उसको देख रहा है, मंगल उसको देख रहा है, बुध उसको देख रहा है, तो क्या फल होंगे। तो आप अपनी कुंडली में लगाइए और देखिए क्या सूर्य आपकी कर्क राशि में बैठा हुआ है, और बैठा हुआ है तो कौन सा ग्रह उसको देख रहा है। कर्क राशि में बैठा हुआ है तो फल क्या होंगे वो मैंने आपको बता दिया। उसके अलावा अब उसे कौन से ग्रह देख रहे हैं तो क्या फल होंगे। राज राज समो वा जलपण धन्य स्थिति क्रूर कर्कट के त्रीव करे दृष्टे शशि ना भवेत पुरुष है। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं कि अगर कर्क राशि में सूर्य बैठा हो और चंद्रमा उसको देख रहा हो तो वो ऐसा व्यक्ति राजा के समान होता है, चीजों का व्यापार करने वाला होता है, लेकिन थोड़ा निर्दयी होता है। अगर सूर्य चंद्र कर्क राशि में बैठा हो आपकी कुंडली में और उसको मंगल देख रहा हो तो ऐसे में प्रॉब्लम रहती है कि उस आदमी को थोड़ी स्वेलिंग की प्रॉब्लम रह सकती है या भगंदर की प्रॉब्लम रह सकती है। ऐसा व्यक्ति बंधुओं से विरक्त रह सकता है अपने, और थोड़ा चुगली करने वाला होता है। ये नेगेटिव होता है इसके अंदर। अगर मंगल से ग्रस्त हो जाए सूर्य और सूर्य कर्क राशि में बैठा हो तो वो अपनी कुंडली में आप चेक कीजिए। सूर्य अगर कर्क राशि में बैठा हो और बुध से ग्रस्त हो जाए तब क्या होगा? विद्यामान शोभी ख्यातो नृप वल्लभो भवेन पुनः सूर्य कुलीर शासो बुधेन दृष्टे विगत शत्रु। यानी बुध से सूर्य दृष्ट हो और सूर्य कर्क राशि में बैठा हो तो ऐसा व्यक्ति मान व यश से युक्त होता है, उसके पास मान होता है, यश होता है, ज्योतिष विद्या में निपुण होता है, राजप्रिय होता है और शत्रु उसके नहीं होते, शत्रु रहित होता है। और यही व्यक्ति जो उसका सूर्य कर्क राशि में बैठा है और उसको बृहस्पति देख रहा है तब श्रेष्ठो राजो मंत्री सेनानाथो असुप्रसिद्धश्च सूर्य शशि भवनस्ते गुरुणा दृष्टे कलाभ्य दिक। ये क्या बोलते हैं? ये बोलते हैं अगर सूर्य कर्क राशि में बैठा हो और गुरु से दृष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति श्रेष्ठ होता है, राजा का मंत्री होता है, सेनापति होता है, सुप्रसिद्ध होता है। राजा का मंत्री का मतलब ये नहीं कि राजा का मंत्री वर्चुअल मीनिंग में आप ले जाओगे इसको, राजा का मंत्री का मतलब काफी कंपनी में बड़े ऊंचे पद पर होता है, सुप्रसिद्ध होता है, पारखी होता है। और यही जातक जिसका सूर्य कर्क राशि में बैठा है और उसको शुक्र देख रहा है तो वह जातक स्त्री सेवी होता है, स्त्री के द्वारा धन सहयोग प्राप्त करने वाला होता है, दूसरों की सेवा करने वाला होता है, युद्ध में तीव्र होता है और प्रिय बातें करने वाला होता है। ये था शुक्र का फल। तो आप देखिए फिर ये भी चेक कीजिए क्या आपका सूर्य कर्क राशि में है तथा शनि से दृष्ट है। अगर शनि से दृष्ट है तो ऐसा जातक कफ और वात रोगों से पीड़ित रहता है, दूसरों का धन लेने वाला होता है, विपरीत बुद्धि वाला होता है और विपरीत आचरण करने वाला होता है, अच्छा आचरण नहीं करता। तो ये अच्छा नहीं है कि सूर्य पे शनि की दृष्टि पड़े और सूर्य कर्क राशि में बैठा। तो ये था सूर्य का कर्क राशि में बैठा फल और उसमें विभिन्न ग्रहों की दृष्टि का फल। अगली वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे सूर्य का सिंह राशि में फल क्या होता है। आशा करता हूं आपको समझ आया होगा। समझ आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा हम नए बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं, रेमेडीज का, एडवांस ASTROLOGY का, प्रोफेशन का, मैच मेकिंग का। जो लोग जिस बैच में इंटरेस्टेड हैं उसके लिए वो अपना नामांकन करा सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।